हाथ नमस्कार मैं सालिनी ऑंज मैं फिरसेंग नई रेसिपी के साथ आप सबके सामने बुचते थों आज मैं डुर्य सफिक के विसकी गते हैं और सेंगा कहते हैं मौत कि सबजी बनाने वाली हूँ ठीज बना खेर हैं अभी मैं सबसे पहले को अच्छी तरह से धो लेंगे किसी भी सब्जी को जब हम काटते हैं तो बहतर है कि उसे पहले धो लें धो करके तभी सब्जियों को काटे नहीं तो इसकी बहुत सारी पॉस्टीकता बाद में धोने से काटने के बाद धोने से खतम हो जाती है सबसे पहले सोजन को इस तरह से छिल लेना होता है सोजन तो सबसे अच्छा खाने में पतली वाली ही लगती है एकदम पतली नहीं जो होती है वही खाने में सबसे अच्छी लगती है उसमें से रेसे भी नहीं निकलते हैं उसे बस ऐसे ही बना दिया जाता है उसके बाद फिर एकदम मूटी हो जाती है तब खाया जाता है तब अच्छी लगती है वैसे सोजन बहुत ही फाइदेमंद सब्जी है इसे किसी भी तरह से किसी भी रूप में इसे बरबाद नहीं करना चाहिए है इस तरह से इसे छिल लेंगे और सुजसया of gute शौफ दीश कर लें नहीं तो कढ़ी रही तो खाने में अच्छी नहीं लगेगी मार्य से पार्वास कर्द कर और अपने मन पसंद पीस हन्लेंगे इसे चूसने में आसान होता है इस तरह से इसके इतने बड़े इस last scholar लेते हैं यह जब सॉफ्ट रहे थी तो पीलर से भी बहुत आसानी से छील जाती है इस तरह से छील कर और इसके पिसेस बना कर रख लेंगे इस सब्च बंनाने के लिए हमें चाहिए होंगे हडी मिर्च लैसन मैंने 2 हरी मिर्च ली है दिने अन्य दिसाइड करना है लैसन की कलीया मैंわかंगे धोड़ीबडे साइज मैंने लिए आधी चम्मच नमक के लिए लिए में लिए हैं वन अन्दार चमच राई और आधी जीरा जीरा की पाओडबर ना हो तो सभी तेल अच्छी होती हैं सभी तेल बहुत फायदेमंद हुती हैं हम जिस चगह पर रहते हैं उसमिटी की उपच हमारे शरीर को लगती है वरे सरीर को फायदा पहुंचा तो लेकिन जो जिस तरह से है उसे उसे स्विकार करना चाहिए हम लोगों ने आजकल रिफाइंड ला अच्छी नहीं होती हमारा सरीर से एक्सेप्ट नहीं करता है इसलिए हमें तरह तरह के रोग बिमारी होनी लग चाते हैं तो इस बात का सबों को ध्यान रखना चाहिए सबसे पहले पॉट में डालकर और राई और जीरा को पीस लेना है जब यह पीस जाहेगी तब इसमें घरी मिर्च और लहसन डालूग्ए उसमें मैं अपने अनुसार तीखा दो हरी मिर्च लिए हैं और इसमें मैं बढ़ी है lot का लें यह मैंने छेलिए है मैंने जीरा और राई को पीस लिया है अब इसमें लैसन और हरे मिर्च मिक्स कर देती हूं और अब इसमें मैं थोड़ा से पानी डाल कर और इसे पीस लोंगे इस तरह से मसाला पिसकर तयार कर लेंगे इसमें भ्लैक पेपर पौडर भी ढल देते हैं ड्रमस्टिक की सब्जी को बनाने के दो-तीन तरीके हैं इसे या तो सीधा तेल डाल कर कड़ाई में और तरका डाल कर इसे डाल करके भी बनाते हैं नहीं तो एक दूसरा तरीका ये है कि पानी को boil करके और इसमें drum stick डाल कर पकाना है ब欸 Leb zorrec tunugi को boil कर लेते हैं और तब उसे बनाते हैं मैं पहले drum stick को boil कर लेती हूं पानी को मैंने boil होने चड़ा दिया है जैसे ही boil होने लगेगी मैं इसमें drum stick डाल दूँगे बॉइल कर लेंगे, इसी तरह से, ये पांच मिट में खुब अच्छी तरह से बॉइल हो करके पक भी जाती है, और अब स्टोप को बल कर देंगे, और इस पानी को रखना है, मैं इसी पानी को प्लास्ट में कड़ी बनाने के लिए डालूंगे, और इसा इस तरह से छान कर निकाल लेना है, इस पानी को रखते ना है, धब कर, तो चलिए अब सबजी बनाना शुरू करते हूँ, सबसे पहले पतिले को या कड़ाई जो भी चीछे उसको गर्ण कर लेना है, और उसमें दो चमच तेल डाल देना है, तेल के गर्म होते ही, जीरा और मैं एक छोटा सा लाल मिर्च ली हूँ, इसमें बाद में निकाल दूँगे, सिर्फ इसे सॉंदा करने के लिए डाहूँगे, और इसे थोड़ा चटका ना है, हल्की जीरा भून जानी चाहिए, और लाल मिर्च की थोड़ी सॉंदी होना ज़रूरी है, उसके बाद मैं लाल मिर्च को निकाल दूँगे, जैसे ही मिर्ज थोड़ा कलर चेंज कर दे मैं इसमें ड्रम स्टिक थोड़ी थंडी हो गई है इसे डाब दोगे इसे बस दो मिनट मैं इस तरह से थोड़ा हिलाने दे इसे में जादा भून दिना है किसे 2 मिन इस तरह से भून देने देखा इसमें राई का पेस्ट दाँ देते हैं इस मसाले को जादा भूना देने देता है अगर इसे जादा भूनेंगे तो ये कड़़ी लगीजी मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हुआ आधी चमच नमक लिए बार में चटकर नमक डाल देना अच्छा होता है नमक तेथ हो जाना थीत नहीं होता आधी चमच मैंने घबड़ीगी हुआ इसे बस दो मिनेत इस तरह से पिलाने, कभी भी राइची मसाला को बहुत ज्यादा भूनना नहीं हो चाहिए, कड़ी हो चाहिए इस मसाले को बहुत जलने में जलना है, बस हल्की से एक से दो मिनेत भून कर और इसमें पानी डाला है पानी में पहले जो ड्रम स्टिक को बॉइल किया था, वही डाला है और जैसी कड़ी तयार करनी है, वैसा पानी इसमें रखना है क्योंकि पहले से इडाम स्टिक पकी होई है, मैं इसे बस 5 मिनट के लिए पकाऊंगी ताकि मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो जाए इसे इस तरह से ढख कर 5 मिनट के लिए छोड़ देना है 5 मिनट में इस सबजी देखें, इस तरह से बनकर बिलकु तयार हो जाती है कड़ी अपने मन मुताबी बनाएंगे अगर हम लटपट बनाना है तो पानी इसमें थोड़ा कम डालें मैंने इसमें 1.5 लिटर पानी डाले है मुझे इसे थोड़ा कड़ी तयार करना है और जैसे यह ठंडी होगी मैंने इसमें देखें इस तरह की कड़ी रखी है जैसे यह ठंडी होगी यह और गाड़ी हो जाती है और खाने तक बिलकुल ठीक हो जाती है इस तरह से ड्रमिस्टिक की बहुत ही स्वादे सब्जी त्यार की जाती है आप इसे बना कर देखे और अपने कमेंट समाय साच जरूर सेयर करें आपके कमेंट समाने लिए बहुत माइने रखती है अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर करें अगर नहीं कि मेरी वीडियो में कमी क्या है जैसे अजीत कपाडिया जी हमारे एक व्यूवर है उन्होंने बहुत अच्छी जानकाड़ी दी मुझे कि स्टील के बरतन पर रखकर स्टील की छूड़ी से सब्जियों को नहीं काटना चाहिए सबसे पहली बात स्टील के बरतन में जिसाई से ध्यान में रखना चाहिए अजीत कपाड़े जी आपको बहुत बहुत सुक्रिया में वीडियो पसंद आती है लाइक जरूर करें और मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना बूले धन्यवाद